हेलो एवरीवन, इस वीडियो का टॉपिक है bar magnet as equivalent to current carrying solenoid. जो bar magnet होता है वो एक करंट कैरिंग solenoid के इक्विवेलेंट होता है। ये हमने इस वीडियो में प्रूफ करना है। तो हमें पता है कि अगर एक bar magnet है, ये bar magnet है, इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे कोई पॉइंट है, यहाँ पे अगर हमने मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है, किसी bar magnet के एक्सिस पे जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो होता है mu naught upon four pi two M upon R cube, जहाँ पे जो कैपिटल एम है ये मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है, और ये अगर आर डिस्टेंस हम ले लें तो ये two M upon R cube ये इसका डायपोल मोमेंट होता है। तो अगर हम प्रूफ कर दें कि एक करंट कैरिंग solenoid के भी एक्सियल पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो mu naught upon four pi two M upon R cube होता है, तो हम ये प्रूफ कर देंगे कि जो bar magnet होता है वो इक्विवेलेंट होता है solenoid के, क्योंकि उन दोनों के एक्सियल पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो सेम होता है। तो ये हमने इस वीडियो में प्रूफ करना है। तो अब एक solenoid कंसीडर करते हैं जिसमें बहुत सारे टर्न्स हैं, तो वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है हमें। ये एक करंट कैरिंग solenoid है, इसमें बहुत सारे टर्न्स हैं, तो ये हमें एक सिलेंड्रिकल शेप में दिखाई दे रहा है। इसकी एक्सिस पे एक पॉइंट है P, जहाँ पे हमने वो, और ये इसके सेंटर से R distance पे है, यहाँ पे हमने मैग्नेटिक फील्ड की, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू फाइंड करनी है, और ये वैल्यू आनी चाहिए mu naught upon four pi two M upon R cube के इक्वल आनी चाहिए। तो अब हमने ये, ये कंडीशन ली, इसका जो क्रॉस सेक्स, ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है ये स्मॉल ए है। अब हम इसमें क्या करते हैं, एक लूप कंसीडर करते हैं, एक सर्कुलर लूप कंसीडर करते हैं। ये हमने एक लूप कंसीडर करी, एक रिंग कंसीडर करा जिसकी थिकनेस जो है वो dx है, और इसके सेंटर से x distance पे ये लूप है, ये जो डिस्टेंस है ये x distance पे ये लूप है, और इस डाइपोल की जो लेंथ है वो 2L है। इस डाइपोल की लेंथ 2L है, मतलब ये वाली लेंथ L हो गई और ये बची हुई लेंथ भी L हो गई। ये हमारा कंडीशन है। तो हमने इसमें क्या करा, consider a coil of thickness dx, consider a coil of thickness dx and radius a. P is a point at which magnetic field has to be found. ये हमारी कंडीशन है। अब हमें पता है कि किसी एक कॉइल के, ये कॉइल है जिसका रेडियस ए है, इस कॉइल से आर डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है, तो उसका अगर हम मैग्नेटिक फील्ड निकालें तो वो मैग्नेटिक फील्ड होता है B equals to mu naught N I A square upon two A square plus R square की पावर थ्री बाई टू। ये हमने प्रूफ करा हुआ है पहले कि एक कॉइल के एक्सिस पे जो मैग्नेटिक फील्ड होता है उसकी वैल्यू होती है mu naught N I A square upon two A square plus R square की पावर थ्री बाई टू। अब हमने इस कॉइल के लिए लेना है, तो माना इससे छोटा सा मैग्नेटिक फील्ड है डीबी, तो magnetic field due to coil, magnetic field due to coil, इस कॉइल के लिए जो मैग्नेटिक फील्ड हुआ वो गया dB equals to mu naught N. अब जो एन है वो माना number of turns per unit जो लेंथ है उसमें नंबर ऑफ टर्न्स जो है वो स्मॉल एन है, तो हमने इस, इस लेंथ के जो है इसमें जो नंबर ऑफ टर्न्स है वो देखने हैं, तो वो हो गया। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं कि जो कैपिटल एन है इसकी वैल्यू है एन डी एक्स, जहाँ पे ये number of turns per unit length पे है और हमने कितनी लेंथ लेनी है उसकी डी एक्स लेंथ के लिए लेना है, तो म्यू नॉट एन, एन की वैल्यू हो गई N D X I A square upon two, radius तो ए स्क्वायर है लेकिन ये डिस्टेंस इसके सेंटर से ये डिस्टेंस आर है, लेकिन हमारे, हमने कहाँ से लेना है, इस कॉइल से लेना है उसका, तो ये टोटल आर है, आर में से अगर एक्स को माइनस कर दे तो ये वाली डिस्टेंस आ जाएगी, तो ये जो डिस्टेंस होगी ये होगी R square mine, R minus X का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू। हमने ये जो कॉइल कंसीडर करी है इससे डिस्टेंस लेनी है, ये जो डिस्टेंस है आर और ये कॉइल इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे है, तो इसका मतलब कॉइल से पी पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो क्या होगी, आर माइनस एक्स होगी। तो ये इसका magnetic field आ गया इस कॉइल के लिए mu naught N d x I A square upon two A square plus R minus x का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू। अब इसमें एक कंडीशन है कि जो ये जो डिस्टेंस है, ये जो आर डिस्टेंस है, ये इसके रेडियस से बहुत बड़ी है और इसका जो हमने जो डिस्टेंस दिया है इससे भी बहुत बड़ी है। तो हम क्या करेंगे, आर और ये जो एक्स और ए है इसको नेग्लेक्ट कर देंगे। तो जो डी बी आ जाएगा वो आ जाएगा mu naught N d x I A square upon two, यहाँ पे आर लेना है बाकी सब छोड़ देना है, तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर की power three by two, R square की पावर थ्री बाई टू। तो इसको सॉल्व कर देंगे तो क्या मिलेगा हमें, mu naught N d x I A square upon two R cube. ये हो गया इस कॉइल के लिए मैग्नेटिक फील्ड। अब पूरे अगर हमने मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, पूरे solenoid के लिए अगर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है तो हमने इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। माइनस एल से ये जीरो है तो यहां तक कितना गया वो माइनस एल, और जीरो से इधर कितना गया प्लस एल। तो जो मैग्नेटिक फील्ड होगा due to solenoid, magnetic field due to solenoid, ये क्या होगा, B इक्वल्स टू इंटीग्रेशन, इसको कहां से करना है, माइनस एल से प्लस एल तक हमने इसका इंटीग्रेट कर देना है, D B equals to minus L to plus L mu naught N I A square d x upon two R cube. अब ये सारे के सारे कांस्टेंट है, हमने सिर्फ एक्स का, एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करना है तो सबको बाहर निकाल देंगे, तो ये हो जाएगा mu naught N I A square upon two R cube integration minus L से प्लस एल डी एक्स। तो डी एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स, तो यहां पे आ जाएगा mu naught N I A square upon two R cube, d x की जगह हो गया एक्स, इंटीग्रेशन करके लिमिट है minus L to plus L, तो हम इसमें आप लिमिट लगा देंगे तो हो जाएगा mu naught N I A square upon two R cube, पहले अपर लिमिट लगाई, एक्स की वैल्यू एल लगी, माइनस लोअर लिमिट एक्स की वैल्यू माइनस एल हो गई, तो ये टू एल हो गया, तो हो गया mu naught N I A square upon two R cube into two L. अब हमने क्या करा, इसमें टू पाई से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो गया म्यू नॉट, ये एन इंटू टू एल को एक जगह लिख दिया, N into two L A square into Two pi upon two R square into two pi, मतलब two pi upon two pi से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, इसको कैंसिल हो जाएगा, यही आएगा। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व कर दिया तो ये हो गया टू बाहर निकाल दिया, टू ये हो गया, टू बाहर आया, mu naught N into two L pi A square upon four pi R square बन गया। ये क्या करा, इस टू को बाहर लिख दिया, ये टू हो गया, mu naught N into two L pi A square upon four pi R cube, ये आ गया हमारा। अब जैसे हमने माना था कि जो number of turns per unit length के जो नंबर ऑफ टर्न्स थे वो था स्मॉल एन। अब इस solenoid की टोटल लेंथ कितनी है, टू एल, तो टू एल यूनिट लेंथ के लिए ये क्या हो जाएगा, ये टोटल नंबर ऑफ टर्न्स हो जाएँगे solenoid के। एन जो है एक यूनिट लेंथ का नंबर ऑफ टर्न्स है और टू एल क्या है, पूरे solenoid की लेंथ है, तो ये एन इंटू टू एल किसके इक्वल हो जाएगा, कैपिटल एन के इक्वल हो जाएगा। और पाई ए स्क्वायर ये क्या है, इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया है, तो हम इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, एन इंटू ए, और इसमें एक करंट भी है, करंट की वैल्यू नहीं लिखी हमने तो आई इंटू आई लिख देते हैं। तो अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर देते हैं, टू म्यू नॉट इसकी जगह हो गया एन आई, और ये पाई ए स्क्वायर की जगह हमने लिख दिया A upon four pi R cube. अब एन आई ए क्या होता है, डाइपोल मोमेंट होता है, एक करंट कैरिंग लूप का जो डाइपोल मोमेंट होता है वो होता है एन आई ए। तो अब हम इसकी जगह लिख देंगे कैपिटल एम, तो ये हो गया mu naught upon four pi two M, इसकी वैल्यू है एम, तो two M upon R cube. तो ये आ गया डाइपोल मोमेंट आ गया B equals to, sorry magnetic dipole, जो मैग्नेटिक फील्ड है एक solenoid के लिए जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हो गया mu naught upon four pi two M upon R cube. तो हमने ये प्रूफ कर दिया कि जो solenoid है उसके एक्सियल पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड वही होता है जो एक bar magnet के एक्सियल पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो इसका मतलब जो solenoid है वो किसकी तरफ बिहेव करता है, एक bar magnet की तरफ बिहेव करता है। इसको एक बार और दोबारा से देख लेते हैं।
हमने ये प्रूफ करना है कि जो solenoid होता है एक bar magnet की तरह बिहेव करता है। तो हमने एक solenoid बनाया, उसके एक्सिस में उसके सेंटर से आर डिस्टेंस पे एक पी पॉइंट है जहाँ पे हमने मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हमने क्या करा, यहाँ पे एक छोटा सा एक कॉइल कंसीडर करी जिसकी थिकनेस dx है, इसका जो सेंटर से डिस्टेंस x है, और हमने पता है कि एक कॉइल के लिए मैग्नेटिक फील्ड होता है mu naught N I A square upon two A square plus R square की पावर थ्री बाई टू। तो इस कॉइल के लिए जो मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा mu naught N D X, जो ये कॉइल है यहाँ पे जो number of turns per unit length है, एक यूनिट लेंथ में जो नंबर ऑफ टर्न्स है, एक यूनिट लेंथ के नंबर ऑफ टर्न्स है एन। तो इस कॉइल की डिस्टेंस क्या है डी एक्स, तो डी एक्स के लिए क्या हो जाएगा एन डी एक्स, और टोटल solenoid की लेंथ क्या है टू एल, तो टू एल के लिए क्या हो जाएगा एन इंटू टू एल, ये टोटल नंबर ऑफ टर्न्स हो जाएँगे, कैपिटल एन के इक्वल हो जाएगा। तो पहले हमने कॉइल कंसीडर करी है, तो कॉइल की जो लेंथ हो जाएगी वो एन डी एक्स हो जाएगी, तो इसकी जगह हमने लिख दिया N D X I A square upon two A square plus R minus X का होल स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू, ये आर माइनस एक्स इस कॉइल से इस पी पॉइंट का डिस्टेंस। फिर हमने कंडीशन ली कि जो डिस्टेंस है वो उसके रेडी, रेडियस से भी बड़ी है और इस डिस्टेंस, ये डिस्टेंस से भी बहुत बड़ी है, तो इसलिए हमने ए और एक्स को नेग्लेक्ट कर दिया। तो इसको सॉल्व कर दिया, ये आया। अब ये आ गया एक कॉइल के लिए मैग्नेटिक फील्ड। अब हमने पूरे solenoid के लिए निकालना है, तो पूरे solenoid के लिए इसको इंटीग्रेट कर दिया minus L two plus L. तो इसको इंटीग्रेट करा, dx वेरिएबल है, dx का x हो गया, लिमिट लगा दी माइनस एल से प्लस एल, तो एक बार अपर लिमिट लगी, एक बार लोअर लिमिट रखी, तो इसको सॉल्व करके टू एल आ गया। अब क्या करा हमने, टू पाई से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दी। फिर क्या करा, ये जो टू एल इंटू एन है, टू एल इंटू एन, ये किसके इक्वल हो गया, कैपिटल एन के, तो इसकी जगह हमने लिख दिया कैपिटल एन। और जो पाई ए स्क्वायर है, ये पाई और ये ए स्क्वायर, तो जो पाई ए स्क्वायर है इसकी जगह लिख दिया कैपिटल ए, और करंट को ऐसे ही रहने दिया, बाकी सारा ऐसे ही रहने दिया। अब हमें पता है कि जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होता है वो होता है एन आई ए, तो इस एन आई ए की जगह लिख दिया हमने एम लिख दिया, कैपिटल एम, ये है magnetic dipole moment upon R cube. तो इधर से जो मैग्नेटिक फील्ड आ गया एक्सिस पे वो क्या आया, mu naught upon four pi two M upon R cube. तो इससे प्रूफ होता है कि जो एक solenoid होता है वो किसकी तरह बिहेव करता है, एक bar magnet की तरह बिहेव करता है।